हलो और वेलकम दोस्तों दो फाइंट इंजिनेरिंग आज का वीडियो वाकि बड़ा गमाल कमने वाला है दोस्तों आज के इस वीडियो में भाई यह आपन क्लिपिंग यह समझने की जर्णी है वो शुरू करने जा रहे हैं जिसका पहला वाला जो टाइप है पॉइंट लगाते हैं तो इस पूरी प्रक्रिया को आपन क्लिपिंग कहते हैं तो अगर यह क्लिपिंग होता बाई साहब तो शाय भी क्लिपिंग का फंड़ा आपके उनिविशिटी सिलाबस में ही ना होता अगर क्लिपिंग का यह मतलब होता बराबर है तो यह तो जस्त ऐसी मैंने सी मज़ाइक में बोल दिया यह थोड़ी ना क्लिपिंग होता है तो चलो दोस्तों अभी एक्ट्वल मीनिंग ओफ क्लिपिंग को जाना जाए समझा जाए जिसके लिए आपने को इस खिड़की की जरुद पढ़ने वाली खिड़की दिख रहे हो आप रेक्टाइंगुलर शे इस तरीके से भी हो सकता है जिस केस को आपन कहते है पार्शली इंसाइड या पार्शली आउटसाइड तो पार्शली नेचर देखने को मिल सकता है अब यहाँ पर बेसिकली हमें क्या करना होता है इस क्लिपिंग में एक प्रोसीजर है एक तरीके से जिसमें हम लोग अपने पर्टिकलर अपजेक का किसी एक पोर्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं वीजीबल दिखा सकते हैं डिस्प्ले करवा सकते हैं और रिमेइनिंग कुछ ज वो depend करता आपके इस window की उपर, वो क्या किसके उपर depend करता है, window की उपर, मतलब आप उस particular portion of object को display करवाओगे, visible करवाओगे, select कर लोगे, जो आपके इस inside of the window में होगा, मतलब इस window के inside में होगा, तो भाईया उस object का वो particular portion जो है, वो आपके display हो जाएगा, visible होगा, select हो जाएगा, बराबर है, लेकिन अगर मान लो कुछ portion आपका outside the window है, कहीं तो कुछ outside the window है, तो उसको आप क्या करता हो भाईया, यहाँ पे reject करते हो, बराबर है, उसको select नहीं करते हो, उसको reject करते हो, उसको discard करते हो, उसको भाईया, display नहीं करवाना है, this is all is what is happening under the heading, clipping, यह आपको समझना है, point clipping, यह जो funda है, यह जो type है, यह बड़ा ही simple सा है, क्यूंकि यहाँ पे आपन points के साथ deal करने वाले हैं, बड़ा simple सा मामला है, यह मैं अभी आपको समझाना चाहूंगा, यह जो window है मेरी, यह जो rectangular window है, इसको मान लीजे मैंने यहाँ पे x, y plane पे रख दिया, कुछ इस तरीके से सही बात है, अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, मान लीजे इस point की यहाँ पे p1 जो है, x1, y1 यह उसके coordinates है, बराबर है, अब यहाँ point clipping में हो क्या रहा है, कि कौन सा एक particular point जो हमें given है, चाहे वो आपको numerical exam में दिया हो, या फिर कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो सामने यहाँ पे, तो यह point जो है, यह आपको पता करना है, कि भाईया वो inside your window है या outside your window है, इंसाइड होगा तो भाईया वो display हो जाएगा, लेकिन outside होगा तो भाईया उसको reject कर दिया जाएगा, बराबर है, तो अपने को यह पता करना है, कि अभी तो अपने को यार अपनी नज़रों से दिख रहा है, कि ये भार है बराबर है लेकिन अपने को पता लगाना है कि ये इस window के बाहर है इस वजह से भाईया इसको आपने को रिजेक्ट कर रहे हैं ये डिस्प्ले नहीं होने वाला इसको आप clip off कर रहे हैं बाहर निकाल रहे हैं ठीक है और एक और point मान लीजी यहां पर है P2 जिसके coordinates बढ़ाबर है कुछ इस तरीके से अब आपने को दिख राए कि ये विंडो के अंदर है ये विंडो के इंसाइड है तो इसको आपन सिलेक करेंगे consider करेंगे इस point को अपने clip नहीं करने वाले इसको निकाल नहीं देने वाले ठीक है लेकिन यहां फिर सवाल वही आ जायते कि यह पता कैसे लगाया जाए कि यह जो point है आपका जो भी दिया हुआ है question में numerical में जो भी दिया हुआ है वो हमारे इस window के अंदर है वार है यह कैसे पत चीज़ें चीज़ें कौन सी चीज़ें सबसे पहली बात तो यह एक चीज़ चाहिए यह दूसरी चीज़ चाहिए यह तीसरी चीज़ और यह चौथी तो यह वाला जो respective point है उसको आप x minimum कह सकते हो मतलब यह minimum x minimum और यह दूसरा end जो है उसका वो है आपका x maximum बराबर है y पर अगर consider किया जाए तो यह y minimum बराबर है और यह उपर वाला जो है यह y maximum यह चार चीज़ें आपने को चाहिए और यह चार चीज़ें आपने को कैसे मिल सकती है यह simple है आगर अगर अपने को window पता है तो आपने को window का यह जो corner points है इनके बारे में तो पता होना चाहिए मतलब जैसे कि for example अगर आप दो point भी पता है मतलब जैसे यह bottom left वाला पता है और upper right वाला अगर पता है तो भी आप यह 4 चीज़ें automatically निकाल सकते हो जैसे for example यहाँ पर मैं बताता हूं कि मेरा जो bottom left वाला जो है इस particular window का जो point है वो मान के चलो है चलो मैं कुछ approximate ले रहा हूं ठीक है वो मान के चलो कुछ है 2,3 something तो यह point मेरा यहाँ पर आगया इस position पर आगया तो मेरा यह क्या हो जाएगा यह मेरा हो जाएगा x यानि की x minimum और यह हो जाएगा मेरा y minimum खीक है और दूसरा अगर मैं consider करता हूं कौन सा consider करेंगे आपन यहाँ पर right वाला यह जो upper right वाला अगर point है यह अगर मुझे चाहिए मेरे इस window का समझ लीजे question में कुछ इस तरीके से दिया हुआ है क्या लूँ मैं क्या लूँ कोई तो एक लेना पड़ेगा let's say I am just taking randomly 9,11 something like that okay तो अब यहाँ पर क्या होगा what will be this 9 9 will be nothing but x max and 11 will be nothing but your y max बराबर है तो यह 4 चीज़े अपने को चाहि होता है because भाई साब यह आपके वो boundary points है समझ में आना यह आपके वो boundary points है अगर इनके अंदर वो respective आपका question point लाए करता है तो यह आप कह सकतो इस window के inside में है वो अगर नहीं करता तो आप कहोगे वो outside में तो इसके लिए आपको यह 4 conditions जो है वो fulfill करना है अगर यह चारों में से एक भी condition अगर fail होती है तो आप कह सकतो बड़ी safely कि भाईया point आपका इस line के मतलब इस window के बाहर है अगर एक भी condition फेल करती है तो सबसे पहली चीज क्या है वो अपने को समझनी है कि मान लीजे यहाँ पे मेरा मैं पहले P1 के साथ देखता हूँ ठीक है यह P1 point है मुझे यह अंदर है यह बाहर है दिखने में तो बाहर है लेकिन अभी पता भी करना है अपने को तो यहाँ मैं सबसे पहली condition जो रखना है वो क्या है with respect to x mean मैं यह condition देखता हूँ इसके coordinate है x1 and y1 तो यहाँ पे क्या होना चीए कि मेरा जो x1 है it should be greater than or equal to x mean यह बात आपको समझ में आ सिंपल है फंडा ज्यादा कुछ मुश्किल नहीं है यह फंडा बड़ा सिंपल है कि यह x mean से क्या होना चीए greater होना चीए या फिर equal to होना चीए आपका respective x ओके यहाँ पे मैं सिर्फ एक general condition लेता हूँ फिर आपन जो है point पे लगाता है फिलाल तो मैं सिर्फ x की बात करता हू एक और condition क्या होना चीए x की जो भी आपका point ओको उसके coordinate की एक और condition क्या होना चीए कि it should be less than the x max मतलब यह जो limit है एक तरीके से यह जो upper limit है x axis की उसको cross नहीं करना चीए क्योंकि अगर उसको cross कर दिया मतलब आपका point एक तरीके से window के बाहर है और यह एक तरीके से आपके x axis क यह जो lower limit है अगर lower limit के इस side में है वो अगर आपका point का x जो coordinate अगर वो आपके lower limit के इस side में है कम है यानि की कहने का मतलब तो वो क्या होगा window के बाहर होगा इसलिए इस से ज़ादा होना चीए और इस से कम होना चीए यह आपको बात यहां पर समझनी तो x आपका क्या होना या भी y का भी रोल है, तो वो जो y होना चाहिए, it should be greater than equal to y mean, यह y है, ठीक है, y mean, मतलब यहाँ पर y mean, जो यह आपकी lower limit है, इससे कम नहीं होना चाहिए, आपकी y value, for that respective point, इससे equal to हो सकती है, या फिर greater than हो सकती है, एक और अपने को upper bound भी देखना है, जो upper limit है, वो क्या है equal to y max, मतलब इसके ऊपर भी अपने को ज्यादा नहीं उठना है, ओके, और इतना भी अपने को जमीन में नहीं रहना है, कि भईया, आपन y mean से भी less than वाला funda y की value वहाँ पे consider कर ले, तो यह चारो अगर conditions आपकी satisfy हो जाती है, तो you are free to tell कि भईया, एक particular point आपका inside है, लेकिन अगर इसमें से एक भी fail हो जाती है, तो आप बोलो कि भईया, point तो बाहर है, चलो अभी यह बात समझ में आ गई है, तो उसका एक numerical भी देख लेते हैं, थोड़ा समझ लेते हैं, एक case जिसमें completely outside है, और एक वाला आप देख सकते हो point जो है, inside है भी पता लगाते है, यह चार minimum 2 है, तो क्या यह condition satisfied हो रही है, obviously 5 is greater than 2, तो भाईया चलो यह condition satisfied, आगे बढ़ते हैं, अगला अगर आप देखोगे तो यहाँ पर वापस से 5 रखते है, एकस मैक्स, एकस मैक्स का भाईया 9 है, आप देखते हैं, यह condition true है क्या, आप अगर यहाँ पर following में देखोगे, तो यह condition में, 5 is less than 9, सही बात है, तो यह condition भी true है, आगे बढ़ते हैं, अपन यहाँ पर, अब यहाँ वाई क्या है, वाई 1 है, और वाई minimum क्या है, वाई minimum is 3, क्या यह condition true है, बिल्कुल नहीं, 1 is not greater than 3, तो इसका मतलब क्या कि यहाँ पर हो गया भाईया, लोचा, यहाँ लोचा हो तो आप अपन क्या करेंगे, यह रुख जाएंगे, और एकदम बोलेंगे भाईया, इसको इमानदावी से बोलेंगे, भाई, कट लो, भाई यहाँ से कट लो, तुम बहार हो, बहार से ही कट लो, आंदर आने के कोशिच मग करो तो इसको आपन बोलेंगे, यह होगे, देखो, 6 is greater than 2, yes, correct, tick लग चुका है, 6 is less than 9, yes, tick, इधर भी टिक लग गया, यहाँ पर y क्या है, इसका, y जो है, यहाँ पर 9 है, अगर आप देखो, 9 is greater than 3, yes, तो यहाँ पर cross नहीं होगा, यहाँ पर भी टिक होगा, ब्राबर, एक और last, बस last रहे गया, अब यहाँ यहाँ पर y की वही है, 9 तो है, यहाँ वैल्यू और y max जो है, मेरा 11 है, तो अभी आप देखो, 11 जो है, वो greater than 9 है, यह फिर 9 जो है, less than 11 है, जो भी कहना है, कहलो, बात तो सही है, और बात सही है, तो टिक भी वही है, और टिक आगे मतलब, 4 टिक आगे, 4 टिक आगे मतलब, यह point आपका inside the window है,